और चलिए मुजफ्फरनगर से अब खबर आपको बताएं, जहां पर उस वक्त हड़कंप मच गया जब भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत अपने कार्यकर्ताओं के साथ नगर कोतवाली में धरने पर बैठ गए। बताया ये भी जा रहा है कि पुलिस द्वारा देर रात भारतीय किसान यूनियन के कुछ कार्यकर्ताओं को मारपीट के एक मामले में हिरासत में लिया गया था, जिसके चलते ये धरना प्रदर्शन किया गया। वहीं धरना प्रदर्शन के दौरान पुलिस और कार्यकर्ताओं के बीच में हल्की धक्का मुक्की और हंगामा भी हुआ। वहीं जानकारी के मुताबिक देर शाम कुछ भारतीय किसान यूनियन के कार्यकर्ताओं और एक रेस्टोरेंट मालिक और कर्मचारियों के बीच खाना खाने को लेकर एक विवाद खड़ा हुआ, जिसके चलते नगर कोतवाली पुलिस इन लोगों का मेडिकल कराने के लिए जिला अस्पताल में पहुंची थी, लेकिन अस्पताल पहुंचकर आरोपियों के कुछ साथियों ने वहां हंगामा करते हुए तोड़फोड़ की और जबरन कुछ आरोपियों को अपने साथ छुड़ाकर ले गए, जिसके चलते पुलिस ने इस पूरे मामले में कुछ लोगों को हिरासत में भी ले लिया था। और इसी के चलते राकेश टिकैत भारतीय किसान यूनियन के कार्यकर्ताओं को पुलिस द्वारा अवैध हिरासत में लेने का आरोप लगाते हुए कोतवाली में धरने पर बैठ गए थे।
देखो, धरना ये है कि पुलिस प्रशासन किसान संगठन के लोगों को झूठे उसमें फंसाना चाहता है कि इनको ये करो और फिर यहाँ जिले में कोई कहन सुनने वाला रहेगा नहीं। इनका ये टारगेट है पूर्ण रूप से। ये टारगेट इनका कभी कामयाब नहीं होगा।
टिकैत साहब, रात इमरजेंसी में हंगामा हुआ,
हंगामा आपस में दो फरीक थे, वे आपस में कर रहे हैं, उनके भाई उन पर जो केस बनता है उन पर कर दो दोनों में। एक दुकानदार है, एक संगठन का आदमी है, दोनों का आपस में झगड़ा दुकान पर हो गया। उन नहीं धरने की आवश्यकता, अगर कोई सिफारिश पर उनकी आ गया भेज दिए, हमने तो बीस आदमी को बंद करोगे।
धरने की कहाँ आवश्यकता पड़ी?
और उधर मेरठ में बीजेपी के श्रम कल्याण परिषद के अध्यक्ष सुनील भराला ने धार्मिक यात्रा को शुरू करने का फैसला लिया था, लेकिन विधानसभा चुनाव के कारण धार्मिक यात्रा पर लोक रोक लगा दी गई थी। वहीं दोबारा यात्रा की शुरुआत करने के लिए सुनील भराला ने सर्किट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने ये बताया कि गरीब और श्रम लोगों को हमारी तरफ से धार्मिक यात्रा बिल्कुल मुफ्त कराई जाएगी और सभी जाति वर्ग के धार्मिक स्थलों पर हमारी यात्रा लोगों को लेकर पहुंचेगी। उन्होंने इस दौरान ये भी कहा कि इस बार दिल्ली में चुनाव होने पर बीजेपी केजरीवाल को मुंह तोड़ जवाब भी देगी।
पैंतीस साल बाद उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार दूसरी बार बनी, जिसका नेतृत्व उत्तर प्रदेश के हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा दूसरी पारी का शुभारंभ किया गया। उसी क्रम में हमने चुनाव के दौरान उत्तर प्रदेश में सभी जनपदों में घूम घूम करके सभाओं में, श्रमिक संगठनों के बीच में, श्रमिकों के सम्मेलनों में हमारे उत्तर प्रदेश के संगठन महामंत्री माननीय बंसल जी के द्वारा जो श्रमिक सम्मेलन पूरे उत्तर प्रदेश में जो श्रमिक चौपाल की गई थी, उन चौपालों पर हमने एक वादा श्रमिकों को और श्रमिक परिवारों को किया था कि जिस योजना का शुभारंभ दस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को दत्तोपंत ठेकड़ी जी।
और स्वागत है ब्रेक के बाद रुक करते हैं कुछ और खबरों की तरफ। गाजियाबाद से खबर आपको बताएं जहां के लोनी में अवैध कॉलोनियों पर बुलडोजर जमकर चल रहा है। दरअसल गाजियाबाद विकास प्राधिकरण की एक टीम ने भारी पुलिस फोर्स के साथ अवैध कॉलोनियों पर कार्रवाई करते हुए बुलडोजर के साथ अवैध निर्माण ढहा दिए हैं। लोनी में बड़ी संख्या में अवैध कॉलोनियां काटी जा रही हैं। अवैध कॉलोनियों को बसाने वाले बिल्डर प्लॉट बेचकर अपना पल्ला झाड़ लेते हैं और बुनियादी सुविधाओं का विकास भी नहीं करते हैं, जिसके बाद इन कॉलोनियों में रहने वाले लोग जरूरी सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं और कई बार इन कॉलोनियों में अवैध रूप से लोग दूसरे के प्लॉट को कब्जा भी कर लेते हैं। गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा जिले में करीब तीन सौ बीस कॉलोनियों को अवैध घोषित किया हुआ है। इसके बावजूद जिले में लगातार अवैध कॉलोनियां बसाई जा रही हैं, जिन पर गाजियाबाद विकास प्राधिकरण ने ये कार्रवाई शुरू कर दी है। गाजियाबाद विकास प्राधिकरण के सहायक अभियंता आर के सिंह ने भारी पुलिस फोर्स के साथ लोनी में आज कई स्थानों पर, कई जगहों पर अवैध कॉलोनियों के खिलाफ बुलडोजर के साथ कार्रवाई की है। गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा लोनी में निठोरा रोड और चिरौड़ी रोड पर अवैध रूप से बसाई जा रही कॉलोनियों पर बुलडोजर चलाकर वहां बने अवैध निर्माण को ढहा दिया है। वहीं मौके पर मौजूद गाजियाबाद विकास प्राधिकरण के सहायक अभियंता आर के सिंह ने यह भी बताया कि क्षेत्र में अवैध कॉलोनियां नहीं बसाने दी जाएंगी और आगे भी इस तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। और उधर पेट्रोल और डीजल के दामों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है, जिससे लोग खासा परेशान हैं। अगर जनपद हापुड़ की ही बात कर ली जाए तो हापुड़ में पिछले एक हफ्ते के अंदर पेट्रोल की कीमतों में सौ रुपए ग्यारह पैसे प्रति लीटर और इक्यानवे रुपए पैंसठ पैसे प्रति लीटर डीजल की कीमतों में इजाफा हुआ है। वहीं पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार इजाफा और बढ़ोतरी होने से आम आदमी की जेब पर भी असर पड़ना तय है।
डीजल बढ़ा है जी चार अस्सी, पेट्रोल चार अठहत्तर, एक्स्ट्रा प्रीमियम पाँच रुपये छब्बीस पैसे और सी एन जी दो रुपये। इसका रीजन हो सकता है जी यूक्रेन और रूस का युद्ध। इसमें सर हम अभी कुछ नहीं कह सकते, सरकार की हाथ की बात है और अभी तो बढ़ ही रहे हैं, प्रतिदिन बढ़ ही रहे हैं अभी तो।
आम आदमी को सारी दिक्कत है, खासकर किसानों को ज़्यादा दिक्कत है। हमारी फसलों का रेट बढ़ा नहीं है तो डीजल का रेट बार बार बढ़ रहा, तो इसका पैसा कहाँ से आएगा? स्कूलों की फीस बढ़ रही है, किसान देगा कहाँ से पैसा?
ग्रेटर नोएडा के जेवर में एक दबंग और महिला ने अपाहिज पर जमकर लाठी डंडे बरसाए, जिसके बाद उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल भी हो रहा है। वहीं पूरी वारदात पर पुलिस के आला अधिकारियों का ये कहना है कि वीडियो के आधार पर आरोपियों को चिन्हित किया जा रहा है और आरोपियों के खिलाफ सख्त और कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी।
एक घंटे, एक घंटा बस, ये तो मुझे चाहिए था। विकलांग आदमी पे हाथ उठा सकते हो, कुछ नहीं कर सकते।
थाना जेवर अंतर्गत मारपीट का एक वीडियो वायरल हुआ है, जिसके संबंध में अवगत कराना है कि चरौली के रहने वाले जुगेंद्र पुत्र शिवराज सिंह, इन्होंने अपना स्कूल अपने ही दिव्यांग रिश्तेदार गजेंद्र, जो कस्बे के रहने वाले हैं, उनको चलाने के लिए दिया था। कोविड महामारी के दौरान स्कूल बंद हो जाने के नाते स्कूल मालिक ने उसमें किराएदार स्थापित कर दिए, जिससे स्कूल को लेकर आपस में दोनों रिश्तेदारों का विवाद हो गया। इस विवाद के क्रम में ही ये मारपीट हुई है। वादी के द्वारा दिए गए तहरीर के आधार पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया है।
तो यू पी के ग्रेटर नोएडा का ये पूरा मामला है, जहां पर दबंग और महिला ने अपाहिज को डंडे मारे हैं और इसका वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। और वहीं मेरठ से अगली खबर आपको बताएं, जहां पर बदमाशों को पकड़ने के लिए पुलिस ने पूरे शहर भर में तलाशी अभियान चलाया हुआ है, जहां आला अधिकारियों से लेकर करीब पाँच सौ पुलिसकर्मी अलग अलग जगहों पर चेकिंग के लिए मौजूद हैं। और इसी बीच लाल कुर्ती पुलिस ने चार संदिग्ध लोगों को गिरफ्त में लिया है। वहीं आपको बताते चले कि एस पी सिटी विनीत भटनागर के अनुसार इनके पास से मिर्ची पाउडर, तेज धार वाले हथियार भी बरामद हुए हैं। इसके बाद पुलिस उन्हें थाने ले गई। फिलहाल पुलिस इन सभी चोरों चारों से पूछताछ करने में जुटी हुई है।
देखिए, अपराधी और अपराध पर लगातार नियंत्रण ये पुलिस की पहली प्राथमिकता है। उसी प्राथमिकता के तहत एस एस पी महोदय के आदेश पर ये जनपद के प्रत्येक थाने में आज सवेरे सात बजे से नौ बजे तक ग्रैंड चेकिंग अभियान चलाया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि अपराधियों का मूवमेंट जो कई बार अर्ली आवर्स में हो जाता है, उस समय तक पुलिस बहुत एक्टिव नहीं रहती, वही ड्यूटी के बदली का समय होता है, आठ बजे ड्यूटी बदलती है, रात की ड्यूटियाँ समाप्त हो रही होती हैं, सवेरे की शुरू होती है, तो वो गैप आ जाता है। तो वो किसी प्रकार का गैप ना आए और लगातार पुलिस उस समय ऑन the move रहे, ऑन the watch रहे, उसी के तहत ये कार्रवाई करी गई है। जनपद के प्रत्येक थाने में कम से कम एक स्थान चिन्हित किया गया था। जो बड़े थाने हैं जिनके पास फोर्स ज़्यादा है या जिनके यहाँ संवेदनशील स्थान एक से अधिक हैं, वहाँ पर जो है हमने दो जगह भी फोर्स लगा करके चेकिंग।
और चलिए फिलहाल इन्हीं तमाम खबरों के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिएगा नेटवर्क टेन के साथ। जय हिंद।